वेल्कुम टू दे चैनल आई तर्ली चैनल ने चोड़ाई ली है वह 11 इंच ली है और जो इसके अंदर का सरकल लिया है वह दो इंच लिया है और इसको हम एक वाइट कलर के कपड़े से कवर कर देंगे दोनों साइट से यह पोशाक पांच नंबर छे नंबर साथ नंबर काना जी को आराम से फिट आएगी तो पहले आप एक तरफ फैब्रिक को पेस्ट करें अगर आप पेस्टिंग लेते हैं मैंने बुकरम का यूज किया है अगर आप पेस्टिंग लेते हैं तो आप पहले उसको एक तरफ से प्रेस की मदद से पेस्ट कर लें और दूसरी साइट फिर फैविकॉल लगा कर या फ फैब्रिक को तो उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करें लगभग एक इंच एक्स्ट्रा कट कर लें उसको जो हमने ये एक्स्ट्रा कपड़ा कट किया है इसमें हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे ताकि हम इसको एजिली फोल्ड कर सकें आप इसको फोल्ड करने के लिए पेस्ट भी कर सकते हैं या फिर आप इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं यह आपकी चॉइस के उपर डिपेंड करता है मैं इसमें सिलाई लगाने वाली हूँ तो मैं इसमें सिलाई लगा लेती हूँ उसके बाद को दिखाती हूं तो यह देखिए मैंने इसको एक सिलाई की मदद से फोल्ड कर लिया है और अब इसमें सेंटर में हमें कट लगाएंगे और जो यह बीच वाला कपड़ा है इसको भी हम निकाल देंगे कट लगाने के बाद देखिए बेस हमारा बनकर तयार हो गया है तो अभी मैंने ये दो पट्टियां ली है जिनकी चोड़ाई लगबख साड़े पांच इंच है और लंबाई आप अपनी अकॉर्डिंग रख सकते हैं मेरे पास थोड़ी छोटी छोटी दो पट्टियां थी इसलिए मैंने दो ली ह हैं अगर आपके पास सिंगल एक पट्टी काफी अच्छी लंबाई की हो तो आप वो भी ले सकते हैं पट्टी की लंबाई लगबख 50 इंच या फिर 45 इंच या साथ इंच एस पर यॉर चॉइस हो सकती है तो अब इसको मैंने चॉइंट कर लिया है तो अब इसके एक साइड पर मैं ये मल्टी कलर की लेस का यूज करूंगी आप अपनी पसंद की किसी भी लेस का यूज कर सकते हैं तो मैं ये सिर्फ इस पर एक साइड लगाऊंगी पहले इसको फोल्ड करूंगी उसके बाद उसके उपर से इस पर ये लेस को लगा पट्टी मेरी तयार हो गई है एक साइड लेज लगा कर और अब मैं इसमें चोटी चोटी गैदरिंग डालूंगी एक साइड से हम इसमें प्लेट्स डालना शुरू करेंगे और कमर के अकॉर्डिंग हम इसमें प्लेट्स को डालकर तयार कर लेंगे देखिए मैंने प्लेट्स बनाकर घेरा तैयार कर लिया है और इस पर मैंने हल्की सी प्रेस भी की है ताकि ये प्लेट्स अच्छे से सेट हो जाएं और अब हम इसको बेस के उपपर लगा देंगे अब देखिए वैसे तो ये पोशाक इतनी भी काफिस अंदर लग रही है और होली की थीम के साथ पूरी पूरी जा रही है लेकिन अगर आपके पास मल्डी कलर के कुछ कपड़ों के पीसीज पड़े हो तो वह भी काफी है हमारी ड्रेस को पूरा करने के लिए और एक नया लिया है और इसका हम यूज करेंगे वाटर ड्रॉप की तरह जैसे कपड़ों पर कलर गिर जाता है और वह एकदम से स्प्लैश हो जाता है उस तरह की शेप्स हम कुछ बुकरम की कट करेंगे और उन पर यह कपड़ों को पेस्ट करेंगे यह देखिए कुछ इस तरह की कि मैंने इन सभी को पेस्ट कर लिया है अब मैंने को कट कर लूँगी कट थोड़ा नीटली करें कि देख लिए मैंने कट करके सारे तयार कर लिये हैं आप यहां पर अपनी पसंद के कलर्स का या फिर जो आपके पास अवेलेवल हो उसके अकॉर्डिंग आप इनको लगा सकते हैं तो मैं इनको थोड़ी थोड़ी दूरी पर पूरे गेहरे पर पेस्ट कर दूंगी देखिए लग रही है न यह ड्रेस बिल्कुल जैसे अभी काना जी खोली खेल कर आए हूँ और इसका लुप बहुत ही सुन्दर लग रहा है और अभी हम इसके जो यह हमने डॉट्स बनाए है इसको थोड़ा सा और सुन्दर दिखाने के लिए यह स्टोंस का यूज़ कर रहे हैं आप यहाँ पर मोतियों का या फिर मिरर्स का कट मिरर्स जो होते हैं उनका भी यूज़ कर सकते हैं आप यहाँ पर कुछ और चीज अब ही मैं इसके कमर वाली साइड बेल्ट को भी अटैच कर दूंगी यह देखिये बेल्ट भी लगकर तयार है अभी हम बनाते हैं इसके लिए चोली चोली के लिए मैंने दो सीधी पट्टियों को कट कर लिया है इसको हम फोल्ड करके और वापस से इसको टर्न कर लेंगे तो देखिए दोनों पट्टिया मैंने फोल्ड करके तयार कर ली हैं अब हम लगाएंगे इस पर ये सेम लेस को एक साइट इधर और तूसरी वाली साइट इधर तो इस तरह से लेश लगाकर आप भी पट्टियों को तयार कर लें और उसके बाद एक के उपर एक रखकर हम नीचे वाली साइट जहां पर जॉइंट है यहां पर इसमें सिलाई लगा देंगे और यह देखे इस तरह से बन कर तयार हो जाएगी अब जो शोल्डर पर आएगी जगा वहां पर हम इसमें टाके लगा देंगे यह प्लेट्स लगाते हुए जैसे हम साडी पर यह चुनरी की प्लेट लगाते हैं इस तरह से दोनों शोल्डर पर हम यह टाके लगा देंगे हमारी यह चोली बनकर तयार है आप चाहें तो इसी में डोरी को बनाकर नीचे वाली साड़ डोरी लगा सकते हैं और उसको सेपरेट पिना सकते हैं या फिर आप इसको गेरे पर अटैच करें अटैच करने के लिए सेंटर में जो हमने कट किया था उसके सामने इसको रखें और टाके लगा दें कि आप यहां पर सिलाई से भी टाके लगा सकते हैं और सुनी धागे की मदद से भी काना जी की यह ब्यूटिफुल से ड्रेस बनकर तयार है इसमें चोली भी अटैच हो गई है और अब हम इसमें स्रिंग को डाल लेंगे और उसके बाद हम इसे काना जी को पेना देंगे फ्रेंड्स में इसमें इस तरह की स्ट्रिंग को डाल रही हूँ आप चाहें तो यहां पर इलास्टिक को भी डाल सकते हैं तो यह हमारी ड्रेस है और यह है हमारे काना जी का इस ट्रेस में फाइनल लुक और होली सेलिब्रेशन के लिए यह लुक पिल्कुल परफेक्ट है तो आप भी इसी तरह की ड्रेस को बना सकते हैं यह कलर्स की ट्रे के यह पहला भी मैंने ही बनाई थी और इसकी वीडियो मैं upload कर चुकी हूं आप वो भी देख सकते हैं साथ ही मैंने यह बाल्टी और प्रिचकारी भी डेक्चुरेट की थी आप इसकी भी वीड़ियो देख सकते हैं तो फ्रेंग्स ये है मेरे काना जी का होली का फाइनल लुक फ्रेंट्स आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दें और आप मुझे ये जरूर बताएं कि आपने अपने काना जी को किस तरह से होली के लिए तयार किया है आप वो भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं फ्रेंट्स ये वीडियो आपको कैसी लगी है ये मुझे आप कमेंट सेक्षन में बताएं और साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दें और अगर अभी तक भी अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दें यहाँ पर हम इसी तरह की काफी सारी टी आई वाई वीडियो झाना जी की DRESSES related वीडियो लेकर आते हैं और इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए अभी चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करके शेर भी जरूर कर दें तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक लिए ओके फ्रेंड्स बाइ